हम जो फल खाते हैं उसका छिलका उतार करके फेंक देते हैं, जबकि इन छिलकों में कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि पौधों के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। हम फलों के छिलकों का इस्तेमाल करके बहुत ही उपयोगी खाद बना सकते हैं और यह खाद बहुत ही पावरफुल होती है, जिनसे पौधे तो स्वस्थ रहते ही हैं और साथ ही पौधों में फल फूल भी अच्छे खिलते हैं। तो आज मेरे पास आम, संतरा, नींबू, सेब और केला है और इन सब के छिलकों की खाद कैसे बनाएं और उसे प्रयोग कैसे करें तथा इनके खाद से क्या-क्या बेनिफिट मिलते हैं, इन सब के बारे में मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो इनमें से सबसे पहले बात करते हैं आम के छिलके की। आम के छिलकों में vitamin A, vitamin B, copper और फाइबर पाया जाता है और इसके खाद के प्रयोग से पौधों की ग्रोथ तेजी से होती है। आम के छिलकों की खाद बनाने के लिए आप सबसे पहले दो तीन आम के छिलके ले लें और आप उसके बाद ये एक लीटर पानी ले लें। ये देखिए मैंने इसमें इस कंटेनर में पानी ले लिया है और जो इसके छिलके हैं आप इसे छोटे-छोटे पीसों में कट कर लें और इस पानी में ये इस तरीके से डाल करके इसे दो तीन दिन तक छोड़ दें। तो आज टोटल तीन दिन बीत चुके हैं और हमारा fertilizer ये देखिए तैयार हो चुका है। ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो इसे मैं छान लेता हूँ। ये कुछ इस तरीके से। अब इसके बाद मैं इसे डाइल्यूट करूँगा और वो बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि खाद कोई भी हो वो बहुत पावरफुल होती है, आप उसे डायरेक्ट पेड़ों में नहीं डाल सकते। तो जितना खाद है उसका दो गुना इसमें पानी मिलाना है। तो मैंने एक लीटर पानी लिया था तो मैं इसमें दो लीटर पानी और मिलाऊंगा कुछ इस तरीके से। तो अब ये जो fertilizer है ये पेड़ों में देने के लिए तैयार हो गया है। तो मैं इसे स्प्रे बोतल में भर लेता हूँ। चूँकि स्प्रे का जो नोजल है वो ब्लॉक हो सकता है तो इसलिए मैं इसे एक बार और छोटी छन्नी से ये छानूंगा और इसे मैं भर लेता हूँ। आप इस खाद का छिड़काव पौधों में सीधे कर सकते हैं कुछ ये इस तरीके से, और इसके छिड़काव करने से पौधों में जो फल और फूल होते हैं वो नहीं झड़ते हैं। वहीं आप इस खाद का छिड़काव लगभग एक से डेढ़ महीने के अंतराल में दोबारा कर सकते हैं। तो अब इसके बाद बात करते हैं संतरे के छिलके की। यह पौधों के लिए बहुत ही उपयोगी है और इसमें पोटास, लोहा, जस्ता और साइट्रिक एसिड पाया जाता है, जो कि पौधों में सूक्ष्म पोषक तत्वों, जिसे इंग्लिश में माइक्रोन्यूट्रिएंट कहते हैं, की पूर्ति करता है और इसे प्राकृतिक इंसेक्टिसाइड के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। संतरे के छिलके की खाद बनाने के लिए आप इस तरीके से दो तीन संतरे के छिलके ले लें और एक लीटर पानी में इसे मिला करके आप दो तीन दिन के लिए छोड़ दें। तो तीन दिन बाद ये fertilizer कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। ये देखिए, इसे भी मैं छान लेता हूँ।
तब आपको कुछ सही समझ में आएगा। तो ये लाइट येलो कलर का है, ये देखने में मौसमी के जूस के तरीके से लग रहा है। और इस fertilizer को डाइल्यूट करने के लिए मैं कम से कम इसमें तीन गुना पानी, यानी कि इसमें तीन लीटर पानी मिलाऊँगा और उसे मिलाने के बाद मैं इसे भी स्प्रे बॉटल में भर लेता हूँ। तो आप इस fertilizer का सीधे पौधों में छिड़काव कर सकते हैं और उसकी जड़ों या फिर मिट्टी में भी इस fertilizer को डाल सकते हैं। तो इस fertilizer के इस्तेमाल से पौधों में फल फूल जल्दी आते हैं और उनमें कीड़े भी नहीं लगते। तो अब इसके बाद बात करते हैं नींबू के छिलके की। नींबू के छिलके में कैल्शियम, फास्फोरस और आयरन होता है, जो कि पौधों में पोषक तत्वों की पूर्ति करता है और इससे एक बहुत ही अच्छा कीटनाशक तैयार होता है जो कि चींटियों को भी भगाने में सक्षम है। नींबू के छिलके की खाद बनाने के लिए नींबू का रस निकालने के बाद जो उसका छिलका बचता है, आप उसे धूप में सुखा लें। तो जो नींबू के छिलके हैं ये पूरी तरीके से सूख चुके हैं, ये देखिए। अब मैं इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस करके इनका पाउडर बना लेता हूँ। तो पीसने के बाद कुछ ये इस तरीके से हो गया। हालांकि क्वांटिटी कम थी, इस वजह से ये ज़्यादा बारीक नहीं पीस पाया। तो आप जब भी fertilizer बनाइए थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में नींबू लीजिए। उसके बाद आप छोटे गमले में एक चम्मच और बड़े गमले में दो चम्मच कुछ इस तरीके से छिड़काव कर दीजिए। इस fertilizer के इस्तेमाल से पौधों का हरापन बढ़ता है और उनका विकास भी बहुत तेज़ी से होता है। अब केले के छिलके की बात करते हैं। केले के छिलके में पोटेशियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है और इसकी खाद मिट्टी में माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की मात्रा बढ़ाने के साथ-साथ फूल और फलों का उत्पादन बढ़ाती है। केले के छिलके की खाद बनाने के लिए आप दो तीन केले के छिलके को एक लीटर पानी में इस तरीके से डाल करके तीन चार दिन के लिए छोड़ दें। तो केले का भी fertilizer तीन चार दिन में तैयार हो जाता है और ये देखने में कुछ इस तरीके से लगता है, ये देखिए। और इसमें से आपको केले को निकाल लेना है। मैं इसे सीधे छान लेता हूँ। ये बहुत ही लाइट fertilizer है, लेकिन ये बहुत ही पावरफुल खाद है। ये कुछ इस तरीके से ये बहुत ही आसानी से fertilizer तैयार हो गया और इसमें भी मैं दो गुना पानी मिलाऊंगा। इस fertilizer को आप सीधा गमले की मिट्टी में ये डाल सकते हैं, वहीं इसे आप इसकी पत्तियों में स्प्रे भी कर सकते हैं। इस fertilizer के इस्तेमाल से पौधों की जो ग्रोथ है वो बहुत तेज़ हो जाती है और इसमें फल फूल भी ज़्यादा आते हैं। अब आखिरी है सेब के छिलके की खाद। सेब के छिलके में पोटेशियम, आयरन, विटामिन सी और कैल्शियम पाए जाते हैं, जो कि पौधों की बढ़त के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। सेब के छिलके के fertilizer बनाने के लिए आपको दो तीन सेब के छिलके लेने होंगे और उन छिलकों को आप आधा लीटर पानी में डाल करके मिक्सर में कुछ इस तरीके से इसे चला दें। तो जो सेब का छिलका है वो पानी में अच्छी तरीके से ब्लेंड हो गया है। तो इस लिक्विड को मैं किसी दूसरे जार में डाल करके कुछ इस तरीके से मैं इसे स्टोर करके तीन चार दिन के लिए कहीं रख दूंगा। तीन चार दिन बाद ये fertilizer कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, ये देखिए, और ये पूरी तरीके से बन करके तैयार हो गया। तो इसे भी मैं पलट लेता हूँ। ये, और इसके बाद मैं इसमें दो गुना पानी मिला देता हूँ। तो ये भी fertilizer पूरी तरीके से रेडी हो गया है। तो आप इस fertilizer की 200 से लेकर के 300 एम एल की मात्रा सीधे गमलों में डाल सकते हैं, ये कुछ इस तरीके से। और जो इसकी फ्रीक्वेंसी है ये दो से तीन महीने की होती है, यानी कि आप इसका दोबारा इस्तेमाल दो महीने के बाद ही करें। वहीं इस fertilizer के इस्तेमाल से पौधों में ढेर सारी पत्तियां आती हैं और फल और फूल भी ज़्यादा लगते हैं। तो इस तरीके से फलों के छिलकों को फेंकने के बजाय आप उनका बहुत ही बेहतरीन ऑर्गेनिक fertilizer बना सकते हैं, जिनसे पौधों की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी। वहीं अगर आपके पास फल फूल वाले पौधे हैं तो इन fertilizer के इस्तेमाल से उनमें फल और फूल दोनों ही अच्छी मात्रा में आएंगे। तो आज के वीडियो बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं नए यूज़फुल वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।